नमस्कार। हिंगलाज भवानी शक्तिपीठ जो पाकिस्तान में है स्थित। हिंगलाज माता मंदिर नानी पीर। हिंगलाज माता मंदिर पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत के हिंगलाज में हिंगोल नदी के तट पर स्थित एक हिंदू मंदिर है। यह हिंदू देवी सती को समर्पित इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है। यहाँ इस देवी को हिंगलाज देवी या हिंगुला देवी भी कहते हैं। इस मंदिर को नानी मंदिर के नामों से भी जाना जाता है। पिछले तीन दशकों में इस जगह ने काफी लोकप्रियता पाई है और यह पाकिस्तान के कई हिंदू समुदायों के बीच आस्था का केंद्र बन गया है। स्थान हिंगलाज माता का गुफा मंदिर पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में लारी तहसील के दूरस्थ पहाड़ी इलाके में एक संकीर्ण घाटी में स्थित है। यह कराची के उत्तर पश्चिम में दो सौ पचास किलोमीटर, अरब सागर से बारह मील अंतर्देशीय और सिंधु के मुहाने के पश्चिम में अस्सी मील में स्थित है। यह क्षेत्र हिंगोल राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत आता है। मंदिर एक छोटी प्राकृतिक गुफा में बना हुआ है, जहां एक मिट्टी की वेदी बनी हुई है। देवी की कोई मानव निर्मित छवि नहीं है, बल्कि एक छोटे आकार के शिला की हिंगलाज माता के प्रतिरूप के रूप में पूजा की जाती है। हिंगलाज के आसपास गणेश देव, माता काली, गुरु गोरखनाथ, दूनी, ब्रह्मा कुंड, तिर कुंड, राम झरोका, बैठक, चौरसी पर्वत पर अनिल कुंड, चंद्र गोप और अघोर पूजा जैसे आदि कई अन्य पूज्य स्थल हैं। लोक कथा। यह डोडिया राजपूत की प्रथम कुलदेवी हिंगलाज माता पूजनीय है। एक लोक गाथा के अनुसार चारणों तथा राजपुरोहित की कुलदेवी हिंगलाज थी। हिंगलाज नाम के अतिरिक्त हिंगलाज देवी का चरित्र या इसका इतिहास अभी तक अप्राप्य है। हिंगलाज देवी से संबंधित छंद गीत अवश्य मिलता है। सातों दीप शक्ति सब रात को रचात रास, प्रातः आप तिहु मात हिंगलाज गिर में। अर्थात सातों दीपों में जब शक्तियां रात्रि में रास रचाती हैं और प्रातःकाल सब शक्तियां भगवती हिंगलाज के गिर में आ जाती हैं। उत्पत्ति की एक और कथा के अनुसार सती के वियोग में क्षुब्ध शिवजी जब सती की पार्थिव देह को लेकर तीनों लोकों का भ्रमण करने लगे तो भगवान विष्णु ने सती के शरीर को इक्यावन खंडों में विभक्त कर दिया। जहां जहां सती के अंग प्रत्यंग गिरे वे स्थान शक्तिपीठ कहलाए। केश गिरने से महाकाली, नैन गिरने से नैना देवी, कुरुक्षेत्र में गुल्फ गिरने से भद्रकाली, सहारनपुर के पास शिवालिक पर्वत पर गिरने से शाकुंभरी आदि शक्तिपीठ बन गए।
सती माता के शव को भगवान विष्णु के सुदर्शन चक्र से काटे जाने पर यहाँ उनका सिर गिरा था। देवी को हिंगलाज माता, हिंगलाज देवी, हिंगुला देवी और कोटारी या कोटवी के रूप में भी जाना जाता है। स्थानीय मुस्लिम भी हिंगलाज माता पर आस्था रखते हैं और मंदिर को सुरक्षा प्रदान करते हैं। वे मंदिर को नानी का मंदिर कहते हैं। देवी को बीबी नानी यानी कि सम्मानित मातृ दादी कहा जाता है। बीबी नानी नाना के समान हो सकती है, जो कुषाण सिक्कों पर दिखाई देने वाले एक पूज्य देव थे और पश्चिम और मध्य एशिया में व्यापक रूप से उनकी पूजा की जाती थी। एक प्राचीन परंपरा का पालन करते हुए स्थानीय मुस्लिम जनजातियां तीर्थ यात्रा समूह में शामिल होती हैं और तीर्थ यात्रा को नानी की हज कहते हैं। इस शक्तिपीठ की देखरेख मुस्लिम करते हैं और वे इसे चमत्कारिक स्थान मानते हैं। सुरमय पहाड़ियों की तलहटी में स्थित यह गुफा मंदिर इतना विशालकाय क्षेत्र है कि आप इसे देखते ही रह जाएंगे। इतिहास में उल्लेख मिलता है कि यह मंदिर दो हज़ार वर्ष पूर्व भी यहीं विद्यमान था। माता हिंगलाज की ख्याति सिर्फ कराची और पाकिस्तान ही नहीं अपितु पूरे भारत में है। नवरात्रि के दौरान तो यहाँ पूरे नौ दिनों तक शक्ति की उपासना का विशेष आयोजन होता है। सिंध कराची के लाखों सिंधी हिंदू श्रद्धालु यहाँ माता के दर्शन को आते हैं। भारत से भी प्रतिवर्ष एक दल यहाँ दर्शन के लिए जाता है। हाजियानी इस मंदिर पर गहरी आस्था रखने वाले लोगों का कहना है कि हिंदू चाहे चारों धाम की यात्रा क्यों ना कर लें, काशी के पानी में स्नान क्यों ना कर लें, अयोध्या के मंदिर में पूजा पाठ क्यों ना कर लें, लेकिन अगर वह हिंगलाज देवी के दर्शन नहीं करता है तो यह सब व्यर्थ हो जाता है। वे स्त्रियां जो इस स्थान का दर्शन कर लेती हैं उन्हें हाजियानी कहते हैं। उन्हें हर धार्मिक स्थान पर सम्मान के साथ देखा जाता है। एक बार यहाँ माता ने प्रकट होकर वरदान दिया कि जो भक्त मेरा चुल चलेगा उसकी हर मनोकामना पूरी होगी। चुल एक प्रकार का अंगारों का बाड़ा होता है जिसे मंदिर के बाहर दस फीट लंबा बनाया जाता है और उसे धधकते हुए अंगारों से भरा जाता है, जिस पर मन्नतधारी चलकर मंदिर में पहुंचते हैं। और ये माता का चमत्कार ही है कि मन्नतधारी को जरा सी पीड़ा नहीं होती और ना ही शरीर को किसी प्रकार का नुकसान होता है, लेकिन उसकी मन्नत जरूर पूरी होती है। हालांकि आजकल यह परंपरा नहीं रही। कथा। पौराणिक कथा के अनुसार जब भगवान शंकर माता सती के मृत शरीर को अपने कंधे पर लेकर तांडव नृत्य करने लगे तो ब्रह्मांड को प्रलय से बचाने के लिए भगवान विष्णु ने अपने सुदर्शन चक्र से माता के मृत शरीर को इक्यावन भागों में काट दिया। मान्यता अनुसार हिंगलाजी वह जगह है जहां माता का सिर गिरा था। कई महान लोगों ने टेका है यहां माथा।
जनश्रुति है कि मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम भी यात्रा के लिए इस सिद्ध पीठ पर आए थे। हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार भगवान परशुराम के पिता ने यहाँ घोर तप किया था। उनके नाम पर आसाराम नामक स्थान अब भी यहाँ मौजूद है। कहा जाता है कि इस प्रसिद्ध मंदिर में माता की पूजा करने को गुरु गोरखनाथ, गुरु नानक देव, दादा मखान जैसे महान आध्यात्मिक संत आ चुके हैं। ऐसा है मंदिर का स्वरूप। पहाड़ की गुफा में माता हिंगलाज देवी का मंदिर है, जिसका कोई दरवाजा नहीं। मंदिर की परिक्रमा यात्री गुफा के एक रास्ते से दाखिल होकर दूसरी ओर से निकल जाते हैं। मंदिर के साथ ही गुरु गोरखनाथ का चश्मा है। मान्यता है कि माता हिंगलाज देवी यहाँ सुबह स्नान करने आती हैं। माता हिंगलाज मंदिर परिसर में श्री गणेश, कालिका माता की प्रतिमा के अलावा ब्रह्मकुंड और तीरकुंड आदि प्रसिद्ध तीर्थ हैं। इस आदि शक्ति की पूजा हिंदुओं द्वारा तो की ही जाती है, इन्हें मुसलमान भी काफी सम्मान देते हैं। हिंगलाज मंदिर में दाखिल होने के लिए पत्थर की सीढ़ियां चढ़नी पड़ती हैं। मंदिर में सबसे पहले श्री गणेश के दर्शन होते हैं, जो सिद्धि देते हैं। सामने की ओर माता हिंगलाज देवी की प्रतिमा है, जो साक्षात माता वैष्णो देवी का रूप है। मुसलमानों के लिए नानी पीर है माता। जब पाकिस्तान का जन्म नहीं हुआ था और भारत की पश्चिमी सीमा अफगानिस्तान और ईरान थी, उस समय हिंगलाज तीर्थ हिंदुओं का प्रमुख तीर्थ तो था ही, बलूचिस्तान के मुसलमान भी हिंगला देवी की पूजा करते थे। उन्हें नानी कहकर मुसलमान भी लाल कपड़ा, अगरबत्ती, मोमबत्ती, इत्र, फलूल और सीरनी चढ़ाते थे। हिंगलाज शक्तिपीठ हिंदुओं और मुसलमानों का संयुक्त महातीर्थ था। हिंदुओं के लिए यह स्थान एक शक्तिपीठ है और मुसलमानों के लिए यह नानी पीर का स्थान है। कई बार मंदिर को तोड़ने का हुआ प्रयास। मुस्लिम काल में इस मंदिर पर मुस्लिम आक्रांताओं ने कई हमले किए, लेकिन स्थानीय हिंदू और मुसलमानों ने इस मंदिर को बचाया। कहते हैं जब यह हिस्सा भारत के हाथों से जाता रहा तब कुछ आतंकवादियों ने इस मंदिर को क्षति पहुंचाने का प्रयास किया था, लेकिन वे सभी के सभी हवा में लटक गए थे। कैसे जाएं माता हिंगलाज के मंदिर दर्शन करने को? इस सिद्ध पीठ की यात्रा के लिए दो मार्ग हैं, एक पहाड़ी तथा दूसरा मरुस्थली। यात्री जत्था कराची से चलकर लसबेल पहुंचता है और फिर लियारी। कराची से छह सात मील चलकर हाव नदी पड़ती है। यहीं से हिंगलाज की यात्रा शुरू होती है। यहीं शपथ ग्रहण की क्रिया संपन्न होती है। यहीं पर लौटने तक की अवधि तक के लिए संन्यास ग्रहण किया जाता है। यहीं पर छड़ी का पूजन होता है और यहीं पर रात में विश्राम करके प्रातःकाल हिंगलाज माता की जय बोलकर मरुस्तीर्थ की यात्रा प्रारंभ की जाती है। रास्ते में कई बरसाती नाले तथा कुएं भी मिलते हैं। इसके आगे रेत की एक शुष्क बरसाती नदी है। इस इलाके की सबसे बड़ी नदी हिंगोल है।
जिसके निकट चंद्रकूप पहाड़ है। हिंगोल में यात्री अपने सिर के बाल कटवा कर पूजा करते हैं तथा यज्ञोपवीत पहनते हैं। इसके बाद गीत गाकर अपनी श्रद्धा की अभिव्यक्ति करते हैं। मंदिर की यात्रा के लिए यहाँ से पैदल चलना पड़ता है, क्योंकि इससे आगे कोई सड़क नहीं है, इसलिए ट्रक या जीप पर ही यात्रा की जा सकती है। हिंगोल नदी के किनारे से यात्री माता हिंगलाज देवी का गुणगान करते हुए चलते हैं। इससे आगे आशापुरा नामक स्थान आता है, जहां यात्री विश्राम करते हैं। यात्रा के वस्त्र उतार कर स्नान करके साफ कपड़े पहनकर पुराने कपड़े गरीबों तथा जरूरतमंदों के हवाले कर देते हैं। इससे थोड़ा आगे काली माता का मंदिर है। इस मंदिर में आराधना करने के बाद यात्री हिंगलाज देवी के लिए रवाना होते हैं। यात्री चढ़ाई करके पहाड़ पर जाते हैं, जहां मीठे पानी के तीन कुएं हैं। इन कुओं का पवित्र जल मन को शुद्ध करके पापों से मुक्ति दिलाता है। बस इसके आगे पास ही माता का मंदिर है।
लिंगतो भद्र देवता प्रेताम नमः। लिंगतो भद्र।